Gorakhpur के छोटे से गांव में Seema नाम की लड़की अपने दो बच्चों के साथ रहती थी। Seema बहुत ही गरीब थी, इसीलिए वो मिट्टी के खिलौने बनाकर बेचा करती थी। लेकिन इतने में वो अपने घर का गुजारा नहीं कर पाती थी और उन्हें केवल एक ही वक्त की रोटी खानी पड़ती थी। Seema रात भर मिट्टी के खिलौने बनाती थी और अगले दिन वो बाजार में जाकर उन खिलौनों को बेच दिया करती। ऐसे ही धीरे धीरे उनकी जिंदगी गुजर रही थी। एक दिन की बात है जब Seema का छोटा बेटा Sonu उससे कहता है,
माँ, मुझे बहुत जोर से भूख लगी है। माँ, हम पूरे दिन में केवल एक ही समय खाना क्यों खाते हैं, बाकी समय क्यों नहीं?
बेटा, जितना मैं कमाती हूँ उतने में तो केवल एक ही समय का खाना आ पाता है ना। लेकिन तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे लिए और मेहनत करूंगी जिससे मैं तुम्हें दो वक्त का खाना खिला सकूं। अगले ही दिन Seema लोगों के घर में झाड़ू पोछा करने का काम भी शुरू कर देती है, जिससे वो कुछ और पैसे कमा लिया करती है और अपने बच्चों को दो वक्त का खाना खिलाने लगती है।
अरे वाह माँ, आज तो दो वक्त का खाना खाने को मिल गया। ऐसा लग रहा है जैसे काफी समय बाद हमने पेट भर के खाना खाया है।
Seema अपने दोनों बच्चों को देखकर बहुत खुश होती है और ऐसे ही दिन रात मेहनत में लग जाती है। इतनी ज्यादा मेहनत करने से उसकी सेहत और तबीयत बिगड़ने लगती है और धीरे-धीरे वो वक्त आता है जब उसकी उसकी मृत्यु हो जाती है। बेचारे Sonu और Munni अपनी माँ की अर्थी को देखकर रोते रहते हैं।
उठो ना माँ, क्यों नहीं उठ रही हो तुम? तुम्हारे सिवा मेरा और कौन है? ऐसे बीच रास्ते में हमें छोड़कर क्यों जा रही हो? अब मैं अपने छोटे भाई Sonu को कैसे पालूंगी? आपके बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ माँ। उठो ना माँ, तुम्हारे सिवा हमारा कोई भी नहीं। अब हम दोनों इस दुनिया में क्या करेंगे माँ? दीदी, माँ क्यों नहीं उठ रही है? देखो कब से सो रही है। कितनी देर से उठाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन माँ तो उठ ही नहीं रही। क्या तुम्हें पता है कि माँ कैसे उठेगी? तुम ही उठाओ ना, क्या पता तुम्हारी बात सुनकर माँ उठ जाए।
थोड़ी देर बाद Munni अपनी माँ का अंतिम संस्कार कर देती है। ऐसे ही धीरे-धीरे एक दो दिन निकल जाते हैं। घर में बचा हुआ खाना भी खत्म हो जाता है। वहीं जो थोड़े बहुत पैसे बचे हुए थे वो भी खत्म हो जाते हैं। तभी Sonu Munni के पास आकर उससे कहता है,
दीदी, कल पूरे दिन से कुछ नहीं खाया, मुझे बहुत तेज भूख लगी है, कुछ बना दो ना दीदी, मैं कब से भूखा हूँ। जब से माँ गई है हम लोगों को खाने को भी नहीं मिल रहा।
Sonu, घर में जो भी खाना था वो सब तो खत्म हो गया, अब मैं तुम्हें कहाँ से खाना ला कर दूँ? एक काम करो, आज आज पानी पीकर ही सो जाओ, कल मैं तुम्हारे लिए खाना लेकर आ जाऊँगी। ये कहकर वो Sonu को एक गिलास पानी पिलाकर सुला देती है। बेचारा Sonu भूखा प्यासा सो जाता है। रात को Munni बैठे बैठे सोचती रहती है, हे भगवान, मैं कैसी बहन हूँ, अपने भाई का ख्याल भी नहीं रख सकती, उसे एक समय का खाना भी नहीं खिला सकती। मेरे जैसी बहन होनी ही नहीं चाहिए थी। ऊपर से माँ भी मुझे छोड़कर चली गई। अब मैं क्या करूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा कि किस तरह पैसे कमाऊं। तभी उसकी नजर मिट्टी के बने खिलौनों के ऊपर जाती है। उसे देखकर वो सोचती है, एक काम करती हूँ, मिट्टी के घर बनाती हूँ। माँ भी कहती थी कि मैं मिट्टी का घर बहुत अच्छा बनाती हूँ, क्या पता लोग मेरे मिट्टी के बने हुए घर खरीद ले, जिससे मैं कुछ पैसे कमा लूं। ये सोचकर वो रात भर मिट्टी के घर बनाने लगती है। पूरी रात मेहनत कर अगले दिन वो मिट्टी के घरों को बाजारों में जाकर बेचती है। ले लो मिट्टी के घर, ले लो सुंदर सुंदर मिट्टी के घर, तुम्हारे बच्चे भी खेलेंगे मिट्टी के घर से। ले लो मिट्टी के घर, ले लो अपने बच्चों के लिए, ले लो मिट्टी के घर, ले लो। ये कहकर Munni बाजार में मिट्टी के घर बेचना शुरू कर देती है। उसे मिट्टी के घर बेचते हुए सुबह से शाम हो जाती है, लेकिन उसके सारे मिट्टी के घरों में से केवल एक ही मिट्टी का घर बिकता है, जिससे उसको सिर्फ खाने के लिए पैसे मिल पाते हैं। वो अपना और अपने छोटे भाई Sonu के लिए खाना लेकर वापस घर आ ही रही थी, तभी रास्ते में उसे एक बूढ़ी औरत मिलती है। जब वो Munni को देखती है तो वो Munni से कहती है, सुनो बेटी, दो दिन से भूखी हूँ, कुछ भी नहीं खाया, अगर कुछ खाने के लिए है तो मुझे भी दे दो बेटी। अम्मा जी, मेरे पास दो ही लोगों का खाना है, एक मेरा और मेरे छोटे भाई Sonu का। मैं आपको मेरे हिस्से का खाना खिला सकती हूँ, लेकिन मैं अपने भाई के हिस्से का आपको नहीं दूंगी, क्योंकि उसने सुबह से कुछ नहीं खाया हुआ है। अगर आपकी इतने में भूख मिट जाती है तो ये लीजिए, आप खा लीजिए। ये कहकर Munni अपने हिस्से का खाना उस बूढ़ी औरत को दे देती है। जैसे ही वो बूढ़ी औरत खाना देखती है, वो खाने पर टूट पड़ती है और खाना खाने के बाद वो सुंदर सी लाल परी में बदल जाती है। वो लाल परी Munni के पास आकर उससे कहती है, Munni, तुम दिल की बहुत साफ हो और बहुत अच्छी भी हो। मैं तो पाताल लोक से आई हूँ, यहाँ अक्सर आकर मैं लोगों की परीक्षा लेती हूँ और आज तुम इस परीक्षा में पास हो गई और मेरी कुछ सहेलियाँ गरीब लोगों की सहायता करती हैं। मैं तुम्हारे इस मिट्टी के घर को एक jadui mitti ka ghar बना दूंगी। इसे तुम कहीं पर भी ले जाकर रखोगी तो ये jadui mitti ka ghar एक बहुत बड़े और सुंदर महल में बदल जाएगा। उसके बाद तुम्हें कभी भी किसी भी चीज की कोई दिक्कत नहीं होगी। ये कहकर जादुई परी उस मिट्टी के घर को jadui mitti ka ghar बना देती है। Munni उस घर को लेकर अपनी झोपड़ी के पास रखती है और वहाँ उसे रख देती है। देखते ही देखते वो jadui mitti ka ghar एक महल में बदल जाता है। वो अपने भाई Sonu को उसके अंदर ले जाती है। वहाँ उनके रहने की सारी सुविधाएं होती हैं और वो अंदर से भी बहुत सुंदर होता है। उनके लिए वहाँ ढेर सारा खाना, अलग-अलग तरह के पकवान होते हैं, जिन्हें देखकर Sonu कहता है,
अरे वाह दीदी, आप तो बहुत अच्छी दीदी हो। आपने कल ही मुझसे कहा था कि तुम मुझे पेट भर के खाना खिलाओगे और आज आपने अपना वादा पूरा किया। बहन हो तो आपके जैसी।
ये कहकर वो खाना खाने लगता है। वहीं दूसरी तरफ Munni के मन में ख्याल आता है कि उसकी तरह पता नहीं कितने और गरीब होंगे जिनके पास खाने के लिए और रहने के लिए कोई सहारा नहीं। Munni ऐसा सोच ही रही थी, इतने में वहां से सोने के सिक्कों का मटका आ जाता है जिसमें ढेर सारे सोने के सिक्के होते हैं। उन्हें देखते ही Munni बहुत खुश हो जाती है और अगले दिन से वो गरीब लोगों को दान करना शुरू कर देती है। उसके बाद वो अपने छोटे भाई Sonu के साथ हंसी खुशी रहने लगती है।